तो सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। आप लोग इतना प्यार दिखाते हैं, इतनी सपोर्ट दिखाते हैं। आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है सर, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज हम बात करने वाले हैं कि गाड़ी जिस टाइम पे आइडलिंग पे होती है, मतलब खड़ी गाड़ी में या फिर ट्रैफिक में आप ट्रैफिक लाइट में खड़े हैं या फिर आप let us suppose की बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में चल रहे हैं, मतलब गाड़ी आपकी बहुत स्लो चल रही है, उस टाइम पे आपका AC जो है वो कभी कभी काम करना बंद कर देता है। इस टॉपिक के ऊपर मैं बात करेंगे क्योंकि ये अक्सर 99% बंदों के साथ में ये होता है। बहुत कॉमन चीज है, बहुत ही कॉमन चीज। क्योंकि पिछली वीडियो मैंने बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि वो एबनॉर्मल टॉपिक था कि जब गाड़ी मूविंग होती है 80-90 की स्पीड के बाद में जो compressor बंद हो जाता है वो एक अलग मतलब एबनॉर्मल टॉपिक है, वो कभी कभार एक आधी इंसान के साथ में होता है। बट आज जो हम बात कर रहे हैं लगभग लगभग ऑलमोस्ट अगर आप एक कार ओनर हैं तो सबके साथ में एक आधी बार तो होगा ही होगा, होता ही होता है, जनरल है ये चीज। तो ये होता क्यों है ये भी मैं आपके साथ में डिस्कस करूँगा, साथ में उसका रेमेडीज क्या है, उन, आपको ऐसे उसको दूर कर सकते हैं, ये भी साथ में दोनों बात करेंगे। तो इस केस में सबसे पहला जो डाउट जाता है, let us suppose अगर आप ट्रैफिक में खड़े हैं, मतलब बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में चल रहे हैं, रेड लाइट पे खड़े हैं या फिर गाड़ी किसी का वेट कर रहे हैं आप, मान लो एकदम से आपका compressor बंद हो जाता है, गाड़ी कूलिंग नहीं कर रही है सही से, सबसे पहला जो डाउट आपका जाना चाहिए वो जाना चाहिए आपके condenser के ऊपर में। आपके सभी जितने भी AC के पार्ट्स होते हैं सभी के बारे में मैं डिस्कस कर चुका हूं, आपको दिखा चुका हूं कि वो कैसे दिखते हैं, कहां लगे होते हैं। तो condenser जो है अगर आपका क्लॉग है, उसके फिन्स में अगर कचरा फंस रखा है, तब भी मेनली ये आपको दिक्कत आती है। मैक्सिमम गाड़ियों में, ऑलमोस्ट 80% गाड़ियों में यही समस्या होती है कि आपके condenser में मिट्टी फंसी है, कचरा फंसा है, उसको आपने धुलवाया नहीं है कभी भी, उसकी वजह से आपकी गाड़ी जो है वो ट्रैफिक में या फिर मतलब खड़ी गाड़ी में आइडलिंग में कूलिंग नहीं दे रही है। क्योंकि आपको मैंने बताया था कि जो condenser होता है आपका, वहीं पे ठंडक होना शुरू हो जाती है, मतलब गैस को ठंडा करना condenser ही शुरू कर देता है। अब मान लो कि गाड़ी चल रही है जिस टाइम पे, मतलब फास्ट मूविंग कार है, उस टाइम पे तो क्या होगा कि चलो ठीक है हवा पास हो जाएगी। अब जब गाड़ी खड़ी है जिस टाइम पे, तब प्रेशर तो नहीं आ रहा हवा का आगे से, अब खाली आपका condenser जो है वो भाई एकदम उसके लोड किस पे बढ़ गया है, आपके condenser फैन के ऊपर में या फिर रेडिएटर फैन के ऊपर में, वो इतना एफिशिएंटली काम नहीं कर पाएगा। अगर वो क्लॉग है तब आपको ट्रैफिक में ये समस्या आने वाली है। तो आपको करना क्या है कि जब भी आप वॉशिंग सेंटर में जाएं गाड़ी धुलवाने के लिए या फिर नॉर्मल गार्डन होज लेके आप अपने condenser पे एक बार पानी मार दीजिए, उसको अच्छे से धो दीजिए। कोई केमिकल यूज करने की जरूरत नहीं है, कोई शैम्पू वैम्पू यूज करने की जरूरत नहीं है। हर 15-20 दिन में एक बार उस पर पानी मार दो, सिंपल, बिना बम्पर खोले, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं आती। तो एक तो ये चीज होगी। दूसरा जो डाउट जाता है वो जाता है कि कम गैस का होना। Let us suppose कि आपके AC सिस्टम में गैस कम है, तो कम गैस होने पे भी आपकी ये समस्या आती है, क्योंकि जिस टाइम पे हमारी गाड़ी आइडलिंग पे होती है, मतलब खड़ी गाड़ी होती है, ट्रैफिक में हम खड़े हैं, तो आइडल उस पे चला, मतलब अब आरपीएम जो है आपके बहुत लो है। कम आरपीएम पे आपका compressor जो है वो गैस को कम कंप्रेस करेगा, उतनी एफिशिएंटली काम नहीं कर पाएगा। जिस टाइम पे 2000, 1500 2000 के आरपीएम का पार जाते हैं तब आपका compressor सही से काम करना शुरू करता है।
तब जब आपकी गाड़ी आइडलिंग पे है और अगर गैस कम होगी तो सिंपल सी बात है, उतना जो प्रेशर चाहिए वो बिल्डअप नहीं हो पा रहा है, तो आपका एसी जो है वो ठंडा कम करना शुरू कर देगा, उतनी एफिशिएंटली काम नहीं करेगा या फिर बंद कर देगा। तो आपको गैस चेक करवाने के दो तरीके हैं, ये वाली रेमेडी मतलब फॉल्ट ढूँढने के दो तरीके होते हैं मेनली। पहला तो यही है कि आप मैनिफोल्ड गेज अगर आपके पास में है तो उसके साथ में आप चेक करिए या फिर किसी एसी वाले के पास में जाइए, उससे मैनिफोल्ड गेज लगवा के उसको चेक करवाइए। एक और आप काम ये कर सकते हैं, हालाँकि वो थोड़ा सा डाउटफुल रह जाता है। आपको करना क्या है कि खड़ी गाड़ी में आइडलिंग पे ही आपको आरपीएम थोड़े से बढ़ा के देखने हैं, मतलब 1500-2000 के करीब में लेके जाइए। उस टाइम पे अगर खड़ी गाड़ी में ही अगर आरपीएम बढ़ाने पे अगर कूलिंग अच्छी दे रहा है एसी, इसका मतलब लगभग लगभग डाउट हमारा चला जाता है कि गैस की कमी है, क्योंकि आरपीएम बढ़ाने पे हमारा जो सर्कुलेशन है वो सही हो गया और एसी की गैस मतलब एसी की कूलिंग आना अच्छी हो गई। तो ये तो हो गए दो डाउट। तीसरा जो होता है वो होता है आपके रेडिएटर फैन जो है या फिर condenser फैन जो है उसका डैमेज हो जाना, वो अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर पा रहा है। अब उसके लिए क्या, उसका कारण सिंपल सा मैंने आपको बता ही दिया, जब आपकी गाड़ी मूविंग होगी, फास्ट मूविंग गाड़ी जिस टाइम पे होगी, तब हवा तो प्रेशर आ ही रहा है वहां पे, तो condenser फैन अगर उस तरह से नहीं भी घूम पा रहा है, अच्छे से अगर नहीं भी वर्क कर पा रहा है, तो जो एटमॉस्फेरिक एयर होती है जो इतने प्रेशर से आ रही है वो ही आपके condenser फैन से होके उसको मतलब फैन ऑन गैस को ठंडा करना शुरू कर देती है। तो उससे इतना इफेक्ट मतलब नहीं पड़ता जब फास्ट मूविंग गाड़ी होती है। पर जिस टाइम पे गाड़ी आपकी खड़ी है तब क्या हो रहा है, सारा लोड जो है वो आपके condenser फैन पे या फिर रेडिएटर फैन पे है, उसको ही घूमना है और उसी को एयर पास करवानी है। अब अगर आपका condenser भी क्लॉग है और अगर आपका फैन भी अच्छे से काम नहीं कर रहा है तब तो समझ लो हो गया बेड़ा पार, तब तो एसी चलने का नहीं भैया। तो आपको condenser आपका फैन जो है उसको चेक करना है। किसी किसी गाड़ियों में दो फैन आते हैं, रेडिएटर फैन अलग से होता है, condenser फैन अलग से होता है, पर मैक्सिमम गाड़ियों में एक ही फैन आता है, उसको रेडिएटर फैन हम बोल देते हैं। तो उसको आपको चेक करना है कि वो सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो सिंपली आपको एसी ऑन करना है, एसी ऑन करने के बाद में वो डायरेक्ट चालू हो जाता है। जैसे ही आप एसी सिस्टम ऑन करेंगे उस टाइम पे आपका condenser फैन जो है वो घूमना शुरू कर देता है, irrespective of gear wear RPM RPM. जैसे ही एसी आप चालू करेंगे आपका condenser फैन घूमना शुरू कर देगा। अगर वो नहीं घूम रहा है तो उस टाइम पे आपको सबसे पहले रिले चेक करनी है, उसका फ्यूज चेक करना है, उसके बाद में आपको जो उसकी मोटर है वो डायग्नोस करनी है कहीं वो तो नहीं खराब है, फिर आपको मोटर रिप्लेस करनी पड़ती है नॉर्मल केसेस में। तो तीन चीजें हो गई यहाँ पे। सबसे पहला जो काम हो गया आपको ये करना है कि आपका condenser जो है उसको धुलवाना है। दूसरा काम आपका ये हो गया कि गैस चेक करवानी है कि कम तो नहीं है। तीसरा काम आपका ये हो गया कि condenser फैन चेक करना है कि वो तो कहीं खराब नहीं है, उसकी वजह से तो ये प्रॉब्लम नहीं आ रही है। लास्ट में जो बात आ जाती है वो दो चीजों पे आके अटक जाती हूँ। सबसे पहला जो कारण लगभग देखा गया बट ये बहुत कम होता है कि आपकी गाड़ी ओवर हीट करती है। अगर ओवर हीट गाड़ी करेगी, let us वो स्लो मूविंग ट्रैफिक है या फिर कैसा भी है, ओवर हीट वाले केस में आपका जो एसी सिस्टम है वो बंद हो जाएगा, वो काम करना बंद कर देगा। अब ओवर हीटिंग चाहे किसी भी वजह से हो, हो सकता है कि आपका कूलेंट कम हो गाड़ी में, let us suppose की कूलेंट कम है तब भी ओवर हीटिंग हो सकती है। अब मान लो कि आ, किसी और वजह से वहां पे कूलेंट का जो फ्लो है वो सही नहीं हो पा रहा है, उसकी वजह से भी ओवर हीटिंग हो सकती है। मान लो कि आपका जो रेडिएटर है वो ही चोक पड़ा है, उसकी वजह से भी ओवर हीटिंग हो सकती है। इसके बहुत सारे कॉजेज होते हैं।
बट अगर गाड़ी ओवरहीट करेगी तब भी आपका AC सिस्टम अच्छे से काम नहीं करेगा, भले आपने कितना भी उस पर मेहनत कर ली है, कितना भी उसको साफ करवा लिया है। तो ओवर हीटिंग भी आपको चेक करनी है। ओवर हीटिंग का आपको सिंपली पता लग जाता है, आपकी जो सुई है मतलब टेम्परेचर वाली, वो आप जाना ऑल द वे अप जाना शुरू कर देती है, तो आपको पता लग जाएगा भाई गाड़ी ओवर हीट हो रही है तो AC सिस्टम इसलिए नहीं चल रहा है। तो AC से ज्यादा जरूरी जो है वो ओवर हीटिंग को डायग्नोज करना है, वो आपकी गाड़ी के लिए ज्यादा जरूरी है। अब लास्ट में आके बात जो अटक जाती है वो अटकती है compressor के ऊपर में। हो सकता है कि आपका compressor वीक हो गया हो। अगर compressor वीक होता है किसी गाड़ी में, पुरानी गाड़ियों में अक्सर होता है, जैसे मान लो बहुत पुरानी गाड़ी हो जाती है, उस टाइम पे मान लो compressor वीक हो गया, तब भी ये समस्या आना शुरू हो जाती है, क्योंकि हाई आरपीएम पे compressor अच्छा काम करेगा, लो आरपीएम पे आपका compressor उतना एफिशिएंटली काम नहीं कर पाएगा। तो अगर compressor वीक है आपका तब भी ये चांसेस होते हैं। तो एक बार आपको compressor चेक करना पड़ेगा कि वो <laughs> मतलब एफिशिएंट है या नहीं। अब उसका पता कैसे चलता है, आपको मैनिफोल्ड गेज ही लगाना पड़ेगा। मैनिफोल्ड गेज लगा के ही हाई प्रेशर लो प्रेशर दोनों को जो है वो आपको एक बार मैं दिखाऊंगा एक वीडियो में कि कैसे जो मैनिफोल्ड गेज है उसकी रीडिंग जो है वो रीड की जाती है, उनको कैसे समझा जाता है और कैसे डायग्नोस किया जाता है कि कमी एक्चुअल में है कहां पे। तो ये तो तीन चार चीजें हो गई, बट एक और चीज रह जाती है। अब मैंने आप सब कुछ आपको बता दिया। मैक्सिमम सबसे पहले इतना डरना नहीं है, सबसे पहले आपको condenser अपना जो condenser है उसको क्लीन करना है, उससे ये सही हो जाएगा। दूसरा आपको रेडिएटर फैन चेक करना है, गाड़ी ओवरहीट तो नहीं हो रही है ये चेक करना है, गैस कम तो नहीं है ये चेक करना है, compressor वीक तो नहीं है, वो आपका मैनिफोल्ड गेज से पता लगेगा। लास्ट में कई बार आपकी जो AC की बेल्ट होती है, compressor की जो बेल्ट होती है, कई बार वो स्लिप मारती है। अब मान लो कई बार जैसे अगर वो स्लिप मारेगी या फिर क्लच स्लिप मारेगा, आपका जो compressor का जो क्लच है अगर वो स्लिप मार रहा है या फिर जो बेल्ट है वो अगर लूज है, तब भी आपको कूलिंग में समस्या आती है और इसको अक्सर हम इग्नोर कर देते हैं। स्पेशली जो हमारी AC की बेल्ट होती है या फिर मतलब क्लच होता है, इसको अक्सर हम इग्नोर कर देते हैं और उसकी तरफ में हम ध्यान नहीं देते हैं। तो ये भी आपको जरूर चेक करना है। बट मेनली जब जहां तक मैं जानता हूं, आपका condenser जो है उसको साफ करने से, साफ मतलब बाहर से पानी मारने से आपका काम लगभग लगभग 90% सॉल्व होने जाना है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आशा करता हूं ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।